हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक माइक्रो कैप केमिकल स्टॉक बताने जा रहा हूँ, जो आपको लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा रिटर्न बना के देगा, आपको मल्टी बैगर रिटर्न दे देगा। अभी मार्केट करेक्शन चल रहा है तो आप क्वालिटी स्टॉक को एवरेज कर सकते हैं। आप अपना पोर्टफोलियो सेल मत कीजिए, बस क्वालिटी स्टॉक को ऐड करते रहिए। यस बैंक, वोडाफोन आइडिया, इन सब स्टॉक से दूर रहिए। आप अच्छे क्वालिटी स्टॉक में इन्वेस्ट करेंगे तो लॉन्ग टर्म में आपका बहुत अच्छा पैसा मिल जाएगा। लास्ट ईयर भी कोरोना के टाइम पे ऐसे ही क्रैश आया था। आप देख सकते हैं इस साल निफ्टी अठारह हज़ार तक पहुंच गया है। लास्ट ईयर छः हज़ार था, नेक्स्ट ईयर ये ट्वेंटी थाउजेंड तक पहुंच सकता है। आप अपना इन्वेस्टमेंट बरकरार रखिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। दोस्तों, इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट देख लेते हैं। सितंबर 2017 में इसका 107 करोड़ रेवेन्यू आया था। आप देख सकते हैं प्रॉफिट 2 करोड़ मिला था। 2018 में 4 करोड़ डबल हो गया है और 2019 में 3 करोड़। 2020 में थोड़ा डिप हो गया था कोरोना टाइम पे, लेकिन जून में देख सकते हैं बराबर 11 करोड़ का प्रॉफिट इन्हें मिल गया है। आप सेल्स देख सकते हैं 107 करोड़ से लेकर 132 करोड़ हो गया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी देख सकते हैं इंक्रीज़ होता ही रहा है, अभी 15% पे है। क्वार्टरली रिजल्ट के मामले में ये स्टॉक बहुत अच्छा रिटर्न देते आ रहा है। अभी हम इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख लेते हैं। प्रमोटर के पास 74% है, म्यूचुअल फंड, डीआईआई और एफआईआई के पास कोई कुछ भी स्टेक नहीं है और रिटेल निवेशकों के पास 25% है। इन सब मामलों में भी ये अच्छा ही है, प्रमोटर के पास ही ज़्यादा स्टेक है, रिटेल निवेशकों के पास 25%, ये अच्छी बात है। दोस्तों, इस स्टॉक का नाम है yasho industries लिमिटेड। ये बहुत ही छोटी माइक्रो कैप कंपनी है। आप देख सकते हैं इसने एफडी से ज़्यादा रिटर्न दिया है। एंट्री पॉइंट भी सही है क्योंकि ओवर ब्रॉड जोन में नहीं है। Current price is more than intrinsic price, थोड़ा ज़्यादा वैल्यूएशन में अभी मौजूद है। अगर मैं रिटर्न्स की बात करूं तो वीकली रिटर्न इसने कुछ रिटर्न नहीं दिया है। अगर मैं मंथली रिटर्न की बात करूं तो 39% रिटर्न दिया है। ईयरली देखूं तो 755%, मतलब 7 गुना पैसा हो गया है एक साल में। अगर मैं 5 साल की बात करूं तो 1204% रिटर्न दिया है। है ये बहुत ही अच्छा रिटर्न है, शानदार रिटर्न दे दिया है इसने। इन्वेस्टर का पैसा 1000% डबल कर दिया है।
दोस्तों, इस कंपनी के प्रोडक्ट्स की बात करूँ तो देख सकते हैं ये ये वर्ल्ड वाइड प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करता है और इम्पोर्ट भी करता है। Food antioxidant, lubricants, specialty chemicals, rubber chemicals, aroma chemicals, इन सब में ये बहुत अच्छा काम करता है। अभी माइक्रो कैप कंपनी है, आगे जाके बहुत अच्छा रिटर्न बनाकर ये दे सकता है। यहाँ देख सकते हैं ये कंपनी रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए बहुत अच्छी तरह से मानी जाती है। कंटिन्यूस इनोवेशन, प्रोसेस अपग्रेडेशन करती रहती है। मैंने yasho industries के चार्ट को ट्रेडिंग व्यू पे ओपन किया है। आप देख सकते हैं ये लाइफ टाइम चार्ट है। 2019 से 2022 तक बहुत ही अच्छा चार्ट दिख रहा है। शानदार रिटर्न इसने दिया है इन्वेस्टर्स को। आप देख सकते हैं लॉन्ग बुल रन में ये चल रहा है। अभी थोड़ा कंसोलिडेशन फेज में चला गया है। मैं वीकली टाइम फ्रेम को चेंज करके डेली टाइम फ्रेम में जाता हूँ। आप देख सकते हैं एक रेंज में कंसोलिडेट हो रहा है। अगर मैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करूँ तो रेजिस्टेंस 1493 पर है। सपोर्ट की बात करूँ तो 1238 है। अगर आपको नई खरीदारी करनी है तो इस रेंज में कर सकते हैं, इस रेंज के अंदर। अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी ऐड करनी है तो 1493 के ऊपर मैं सलाह दूंगा, क्योंकि उसके ऊपर ये ब्रेकआउट कहलाएगा। आप ज़्यादा क्वांटिटी को उसके ऊपर ऐड कर सकते हैं। आप वॉल्यूम भी देखिए, अगर ऐसा तगड़ा वॉल्यूम के साथ आपको ब्रेकआउट मिल जाता है तो आप क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। रिसेंटली इसका रिज़ल्ट भी अनाउंस हुआ है और रिज़ल्ट बहुत ही पॉजिटिव है, उनका प्रॉफिट इंक्रीज़ हुआ है। आप अभी भी खरीदारी इसमें कर सकते हैं, लेकिन इसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मत कीजिए क्योंकि ये माइक्रो कैप कंपनी है, थोड़ा रिस्की हो सकता है। बहुत ही कम पैसे डाल दीजिए इसमें, ये लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा रिटर्न बनाकर आपको देगा। इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप भी अपना रिसर्च कीजिए और कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.